YouTube channel Medical and Nurses Hub. My name is Kirti. तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने MP CHO का ऑफिशियल सिलेबस ओपन करके रखा है। जो लोग चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, स्पेशली जो नर्सिंग से रिलेट करते हुए कैंडिडेट हैं। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं कि MP CHO का जो सिलेबस है वो आ गया है। आपकी टेंटेटिव डेट भी रख दी गई है कि 27 जून 2021 को पेपर होगा। दो घंटे का आपका पेपर होगा, हंड्रेड एम सी क्यूज आएंगे आपके पेपर में और आपका पेपर दो या दो से ज़्यादा शिफ्टों में हो सकता है। तो दो या दो से ज़्यादा शिफ्ट में पेपर होने का ओनली वन रीज़न है, वो है कोविड नाइन्टीन, क्योंकि उसके कारण एक ही शिफ्ट में बहुत सारे कैंडिडेट को एग्ज़ाम देने के लिए नहीं बिठा सकते हैं। तो आपका जो एग्ज़ाम होगा एमसीक्यू बेस्ड पेपर होगा आपका 2850 पोस्ट के लिए। सिलेबस सेम है, यहाँ पर आप लोग एक बार चेक ज़रूर कर लें। ऑनलाइन रिटन टेस्ट होना है, उसका सिलेबस सेम है। सौ नंबर का जो पेपर होने वाला है, तो ये सिलेबस सेम क्यों है? क्योंकि ये बिना सीसीएच, बिना जो आपका सर्टिफिकेट मांगा जाता है, पहले कहा गया था कि जो 2020 के बाद वाले बैच हैं, जब सीसीएच आपका अप्लाई किया गया था हर एक फॉर्म में, तो उनके लिए डिफरेंट सिलेबस आया था। बट ये सिलेबस प्रीवियस सिलेबस जैसा उनको पूरा मैच करता है, जो कि 2019 में पेपर हुआ था CHO का, उसी के जैसा। मैंने आपको पहले भी कहा था जब फॉर्म फिलअप हो रहे थे, अभी भी लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप के लिए, तो जिन भी लोगों ने अभी तक फॉर्म को फिलअप नहीं किया है, थर्टी फर्स्ट मई तक ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप लोग फॉर्म फिलअप कर लें। बात हम सिलेबस की कर रहे हैं कि 2019 में जो सिलेबस लाया गया था, तो वो वो सिलेबस और ये सिलेबस आप लोग एक बार ज़रूर मैच कर लें, क्योंकि एक भी पॉइंट यहाँ पर ना तो चेंज किया गया है, कुछ भी चीज़ें चेंज नहीं हुई हैं। बट यहाँ पर इस बार क्या हुआ है, पहले पेपर हुआ था तो पहले तीन शिफ्ट में पेपर हुआ था जो 2019 में हुआ था। इस बार भी कहा है कि दो या दो से ज़्यादा शिफ्ट में आपका पेपर होगा, सिलेबस सेम है आपका। तो मैं एक बार आपको फिर से बता दूं, यहाँ पर वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास सीसीएच सर्टिफिकेट नहीं है, जो 2016 के पास आउट के बैच के हैं, 17 के हैं, 18 के हैं। और इस पोस्ट में वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं जो अदर स्टेट से उन्होंने नर्सिंग की हो, that means उनका यूपी नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन हो, बिहार जाके आपने नर्सिंग की हो, बट आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, मूल निवास प्रमाण पत्र, वो आपको मध्य प्रदेश का होना चाहिए। That means कि आप एमपी के रहने वाले हो, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट एमपी का हो, बट आपने अपनी नर्सिंग किसी भी स्टेट में जाकर की हो, तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पोस्ट के लिए अभी भी फॉर्म फिलअप हो रहे हैं और जिनका कन्फ्यूज़न है कि बिना सीसीएच वाले अप्लाई कर सकते हैं नहीं, तो मैं एटलीस्ट फिफ्टी टाइम्स आपको रिपीट कर चुकी हूँ, वन मोर टाइम फिर से रिपीट करती हूँ कि इस बार बिना सीसीएच सर्टिफिकेट वाले अप्लाई कर सकते हैं। GNM, BSc nursing, post basic BSc nursing, BAMS ये अप्लाई कर सकते हैं।
और बहुत सारे लोगों के इस तरीके से कमेंट्स आते हैं कि जैसे आप पढ़ ही नहीं रहे हो, टेंथ क्लास में हो, कि मेरी थर्ड ईयर चल रही है, मैं फॉर्म अप्लाई कर सकती हूँ नहीं। तो आप लोग एक बार प्लीज़ रिक्वेस्ट है मेरी कि जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस है, जो रूल बुक दी जाती है, उसको एक बार ज़रूर पढ़िए। उसमें साफ लिखा होता है कि आपके पास रजिस्ट्रेशन हो। तो नर्सिंग का जो रजिस्ट्रेशन उन्हीं लोगों को मिलेगा जिन्होंने अपनी फाइनल ईयर पास आउट की है। फाइनल ईयर पास आउट होने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन आएगा वो आपका रजिस्ट्रेशन कहलाएगा, ना कि आप लोग कैसे भी थर्ड ईयर सेकेंड ईयर वाले सोचें कि अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर रजिस्ट जो syllabus की बात कर रहे हैं हम तो सेम है। फिजियोलॉजी पाँच नंबर की आने वाली है, एनाटॉमी पाँच नंबर की, demography and common health statistics तो ये भी पाँच नंबर का आएगा, community health, epidemiology and disease prevention तो ये पाँच नंबर का आएगा। तो इसमें मैं आपको बता दूं, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग की बात करते हैं हम जब, और एपिडेमियोलॉजी की, तो अभी रिसेंट में जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग एक बार ज़रूर रिवाइज कर लेना। आप जहां से भी क्वेश्चन अटेंड कर पाते हैं इस चैनल पर, तो मैं आपको एक जितने भी जो कोविड नाइन्टीन में जितने भी टेस्ट है, मेडिसिन है, क्या कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं, क्या ऐप है इसके लिए, वो सभी बता दूंगी एक वीडियो में। बट आप जहाँ से भी डेटा कलेक्ट कर पाते हैं, चाहे ऑनलाइन ऑफलाइन, तो वो ज़रूर कलेक्ट करके रखें अपने पास। मैटरनल हेल्थ में प्रेगनेंसी और चाइल्ड बर्थ से दस नंबर का आएगा, क्योंकि हर साल जो गायनेकोलॉजी होती है नर्सिंग में उसमें से हमेशा ज़्यादा syllabus आपको दिया जाता है। चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग में से पाँच नंबर का, इम्यूनाइजेशन में से पाँच नंबर का, एडोलेसेंट हेल्थ में से पाँच नंबर का। तो एडोलेसेंट हेल्थ में जनरली जो इसके लिए प्रोग्राम आए हैं, जैसे कि आप आर बी एस के प्रोग्राम मान लो, एज क्या रहेगी एडोलेसेंट की, क्या प्रॉब्लम हो सकती है एडोलेसेंट एज ग्रुप में, और इसके क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, उनको कैसे ट्रीट किया जा सकता है, ये चीज़ें आ जाएंगी। Family planning, common communicable disease में से दस नंबर का, क्योंकि कम्युनिकेबल डिसीज़ बहुत ज़्यादा है इसीलिए। तो अभी रिसेंट में जो कम्युनिकेबल डिसीज़ चल रही है वो क्या है, वो है कोविड नाइन्टीन और सार्स कोविड सेकेंड के द्वारा होने वाली प्रॉब्लम। अब नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ में तो ये भी दस नंबर, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा है। नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ आपको ये प्रॉफिट हो जाता है कि आपने मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग सभी ने पढ़ी है। मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग में आपके जो आप सभी सिस्टम पढ़ते हैं तो उनमें से एक एक दो दो डिसीज़ ऐसी होती हैं कि जो कि नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ में आ जाती हैं, तो आपको यहाँ पर वो रिमेंबर रखना है। नेशनल हेल्थ प्रोग्राम ऑलरेडी आपको तीन चार बार बता दिए गए हैं, वो भी दस नंबर के आने हैं। जनरल नॉलेज पाँच नंबर का, स्किल बेस्ड क्वेश्चन दस नंबर के आएंगे और एनालिटिकल एंड कम्युनिकेशन स्किल तो पाँच नंबर की। तो syllabus सेम है, आप लोग एक बार इसको चेक कर सकते हैं। यदि आपको डाउट हो थोड़ा बहुत तो कोई भी कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं।
एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं है। सात दिन पहले आपको एडमिट कार्ड ऑनलाइन वेबसाइट पर मिल जाएगा और एग्जाम के पाँच दिन पहले आपको डमी टेस्ट और मॉक टेस्ट की रिहर्सल के लिए वेबसाइट ओपन कर दी जाएगी। तो आपको यदि डाउट है कि ऑफिशियल सिलेबस नहीं है तो आप जो Sams की ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे जाके, ये रही ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे आप जाइए, अप्लाई हो रहे हैं फॉर्म इकतीस मई तक। कोई भी कमेंट हो आपके तो rule book and terms of reference एक बार ज़रूर पढ़ लें जिनको डाउट हो। Second thing, syllabus and schedule, इस पर क्लिक करें तो आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तब भी कोई प्रॉब्लम हो तो व्हाट्सएप पर आप लोग मैसेज कर सकते हैं। और CHO के ऑफिशियल पेपर, MP CHO के आप लोग को ऑफिशियल पेपर परचेस करने हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फ्री में पढ़ना हो तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा जो बिल्कुल फ्री है। और यदि परचेस करते हैं आप लोग तो इंस्टामोजो से कर सकते हैं, डायरेक्ट गूगल पे से कर सकते हैं परचेस, या फिर आप फ्री में पढ़ना चाहते हैं तो Medical and Nurses Hub की ऑफिशियल ऐप है, प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड कीजिए, वहाँ जाके MP CHO के पूरे पाँच से छः पेपर मिल जाएंगे, तो वो आप लोग रीड आउट कर सकते हैं। तो I hope आपको ये नोटिफिकेशन और वीडियो हेल्पफुल रहा हो। साथ ही साथ रीवा में जो कॉलेज है जहाँ पर एग्ज़ाम होने वाला है उसका सिलेबस आ गया है, तो वो भी मैं आपके साथ आज ही शेयर कर दूंगी।